तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, इंस्टेंट क्रिस्पी पेपर डोसा. सुना आपने, है ना जबस दस क्रिस्पी क्रंची? बिलकुल वही पेपर डोसा रेस्टोरेंट स्टाइल आप इंस्टेंटली बना सकते हैं, ना तो आपको खमीर उठाने की जुरुत है और ना ही किसी प्रकार के कंप्रॉमाइस की, यानि ना तो हम सूजी का डोसा बनाएंगे, ना ही किसी प्रकार के चावल के आटे का और ना ही गेहूं के आटे का, इंस्टेंटली आप चावल और डाल का ही डोसा बनाएंगे लेकिन इस सीक्रेट रेशू से आज हम इसे बनाएंगे लोहे के तवे पर बहुत ही आसानी से तो चलिए शुरू करते हैं हरो फ्रेंड्स मैं हूँ पारूल कुपिट पारूल वे आपका बहुत-बहुत सौधत है वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा नगे तो प्लीज प्लीज लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले रेस्टरेंट स्टाइल इंस्टेंट कर्षपी पेपर दोसा बनाने के लिए यहां मैंने लिया है तीन-चौथाई कप उड़त डाल जो भाल बनाते है न वाली बनाते हैं तो तीन-चौथाई कप का आठथ है एक कप से थोड़ी सी कम यानि आदे कप से थोड़ी स्यागा औ उसी रेशो से आप कभी भी तुरंट डोसब बना सकते हैं, और ये मेंने लिया है आदा कप चावल का आटा, सिर्फ आदा कप चावल का आटा लेना है, तो जो रेशो रहेगा, तीन चौथाई कप उड़त दाल, आदा कप चावल और आदा कप चावल का आटा, अब ये मेंने में लिए दो बड़े चमच चना दाल, जो चना दाल हम बनाती है, वही वली है, दो बड़े चमच है, और ये मैंने लिए आदा छूटी चमच मैथी दाना, जिससे बढ़िया ब्राउन कलर आए हमारे इंस्टें डॉसी में, ये लेना बिकुल ऑप्शनल है, ये है एक परफेक मेथी दानों को, इन सब को हमें लगबग 3-4 घंटे के लिए बिगोना होगा पानी में, तो ये देखे, मैंने सभी चीजों को पहले ही बिगो दिया था, 3-4 घंटे पहले और दाल, चावल, चना दाल, मेथी दान, सब चीज बढ़िया से फूल गई है, सब को आपको इसी प कर देंगे, थोड़ा असान हो जाएगा, और साती में इसमें डाल रही हूँ, अब एक कप पानी, इसको अच्छे से पीस करके, इसका एकदब स्मूथ बैटर तयार कर लेंगे, और ये देखे, अभी मैंने सिभी इसको दरदरा सही पीसा है, इस स्टेज पर मैं इसमें एड करूंगी, चाबल का आटा, और इसे बापिस से स्मूथ पीस लेंगे, और ये देखे, मैंने अच्छी तरीके से बैटर को पीस लिया है, और बिल्कुल फाइन बैटर हमारा तयार हुआ है, पानी की मात्रा आप ये देख लें कि ठिक कंसिस्टेंसी का यह में बैटर तयार क अब यहां पर हम इसमें डालेंगे नमक, मैं छुटी चमज डाल रही हूँ, आप अपनी स्वादनुसा डालें, उतने ही बैटर में नमक डालें जितना यूज करना है आपको अभी, अगर आपको यूज नहीं करना अभी, तो आप बिना नमक डालें ये फ्रिज में स्टोर जो है 100% pure iron ore से बना हुआ और 100% ही toxin free product, no chemicals, no toxins, no synthetic coating, इस पर हमें मिलती है lifetime warranty, बहुत ही ठिक heavy body का बना हुआ है, जिसकी वज़े से even heat spread होती है, और जब भी आप इस पर पराथा, रोटी, उत्पम, डोसा, कुछ भी बनाते है, तो बहुत ही बढ़िया golden color में बनता है, एकदम बढ़िया तरीके से cook होता है, और heavy base होने की वज़े से, ये heat को retain करता है, लंबे समय तक, तो इससे आपकी gas भी बचती है, और जो डोसे बनते हैं, बहुत ही crisp और golden color के साथ, जैसे आप market में देखते हैं, खास बात, इस cast iron तभी की ये है, कि ये pre-seasoned है, no lead, no chemical, no cadmium, 100% safe है, हमारी health के लिए, तो लेजे, आपकी cast iron तभी के वारे में, जो भी आप पूछते थे कि कौम साल लेना चाहिए, आपकी सर्च हैं खतम होई, आप पूरे विश्वास के साथ, एक बढ़िया lifetime warranty वाला mayor's का cast iron तभा purchase कर सकते हैं, तो इसके साथ हमें मिलता है, mayor का ही, बहुत ही जिसको आप इस तरहा से इसके ऊपर कबर कर सकते हैं, जिससे आपको cooking के वक्त ये गरम ना महसूस हो, जो चलिए, instant क्रिस्पी पेपर डूसन आते हैं, mayor's के cast iron तभे पर, तो इसके लिए, गैस पर हम सबसे पहले तभी को चढ़ाएंगे, और medium flame पर तभे को बढ़िया से गर आप देख सकते हैं कि हलकालका सध्धुवा निकल रहा है, फ्रेम को हम यह लो कर देंगे, और कुछ बूत पानी की चीटे दालेंगे, तो सुना आपने आपको एक इसमें sound सुनाई दी, बिल्कुल ऐसी stage तक हमें तभे को गरम करना है, अब आप फ्रेम को थोड़ा लो कर द लगातार इस तरह चलाते हुए, जितना मोटा पतला आपको चाहिए, क्योंकि हम क्रिस्पी पेपर डोसा बना रहे हैं, तो हम पतला बनाएंगे, फ्लेम को अब आप मीडियम हाई कर दें, बीच का जो यह आप मोटा वाला पोर्शन देख रहे हैं, इसको इस तरह से स्प्र और अच्छे से नीचे से इसको क्रिस्प होने तक सिखने दे, और यह देखे, मैं आपको पास से देखाती हुए, बहुत ही प्यारा गोर्डन क्रिस्प आ गया है, यह देखे, और इसने साइट भी इसकी उठने लगी है, यह देखे, बज़े से स्पर हम दोसे को टन करेंग यह देखे, एक तम हलकी डोसे होते हैं, यह बिल्कुल पेपर जैसे बच्चों को तो बहुत पसंद आते हैं, और यह देखे, बहुत ही प्यारा बीच में आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा गोर्डन कलर आ गया है, और यहां पर मैं आपको साइट से दिखाती हूँ, यह देखे, किस तरह यह अपने आप उठ रहा है, यह होता है, एक बड़िया तरीके से डोसा बनाना, और आपने देखा कि बिना खमीर के भी इतना अच्छा डोसा हमारा तयार हुआ है, अब मैं देखाती हूँ, इसका क्रिस्प आप देख सकते हैं, तो यह लीजे, बिल्क तयार है, हमारे नो फर्मेंटेशन वाले इंस्टेंट क्रिस्पी पेपर डोसा रेस्टरेंट स्टाइल, अब मैं आपको इसका क्रिस्प दिखाती हूँ, सुना आपने, है ना जबदस क्रिस्पी क्रंची, इस रेशो से जब आप बनाएंगे डोसे, स्वाधिस्ट किया है, सावर और नारियल चटनी के साथ, तो इंजाई कीजिए, क्रिस्पी पेपरी डोसे को, और भूल जाएए, रेस्टरेंट के डोसे को, और इने बनाना कितना आसान है, तो सापको रेशो को ध्यान में रखते हुए, अच्छी तरीक इसे बैटर को पीसना होगा, आपके साथ वीडियो शेयर किया था, वीडियो का लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दिया है, लेकिन कास्ट आयरन तवे की अलगी बात होती है, बहुत ही इविन कलर आता है, हैबी बेस होने के विज़े से बहुत बढ़िया कोक होता है, एक्तम क्रिस्प उस बारूल 15, आप ये कूपन को ड्यूस करें और उठाएं 15% डिसकाउंट का फाइदा, इस क्रिस्पी पेपर डोसे की खासवात यह है, कि जिन लोगों से भी डोसे अक्सर मुलाएं बनते हैं, ये शिकायत रहती है, आप इस बैटर से डोसा बना के देखिए, आपकी ये शिक कि अलंड sharing लुक्सर के लिएबू अठाएं 15, ये विर जाल जाओ ये शिकायत बना के बना के भी मघने हैं, अल इसकते हैं, अप तल्दा का बना के टाएंट, इस बना के ब झाल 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 मस्ट ट्राई रेसिपी है जरूर बनाईए मुझे जरूर बताईएगा के आपके इंस्टेंट क्रिस्पी पेपर डोसर कैसा बनाएएगा यह ज़िए जरूर